the selection campus. आज का जो बच्चों एडिटर देखिए क्या है उसका टाइटल, boxed in. क्या मीनिंग होता है boxed in का, इसकी भी मतलब बात करेंगे। और जो जो वर्ड्स आएंगे बच्चों आप नोट करते चलिएगा, मैं वर्ड्स का मीनिंग बोलूँगा, नोट करते चलिएगा, ठीक है। चैनल पर नहीं तो चैनल के लीजिए सब्सक्राइब। आप हमारी ऐप भी डाउनलोड कर सकते हैं the selection campus direct from Play Store, link given in description. And also join our Telegram group for any kind of doubt. चलो स्टार्ट करते हैं। देखो ये आज का एडिटोरियल बच्चों inflation पे कैसे महंगाई बढ़ती जा रही है और महंगाई को कंट्रोल करने के लिए आरबीआई बड़ा इंपॉर्टेंट रोल निभाता है। जो हमारा सेंट्रल बैंक है वो कभी रेट बढ़ा देता है, कभी घटा देता है। मान लो इंटरेस्ट रेट बढ़ा दे तो इससे क्या होगा, तो लोग लोन कम ले पाएंगे, तो मार्केट में पैसा कम फ्लो होगा, कम फ्लो होगा तो लोगों की जेब में पैसा नहीं होगा, जेब में पैसा नहीं होगा तो महंगाई क्या होगी, अपने आप कंट्रोल हो जाएगी। और जेब में अगर पैसा होता है, लोग खुला उड़ाते हैं तो सामने वाला भी चीज़ महंगी कर देता है, तो महंगाई बढ़ जाती है। तो इसी के ऊपर है, देखते हैं क्या है। Boxed in, बॉक्स इन का मतलब क्या होता है, किसी को बॉक्स में भर दो ऐसे तो वो आगे मूव नहीं कर पाएगा, कंट्रोल कर दो, लिमिट लगा दो उसके ऊपर। तो inflation पे लिमिट लगाने की बात की जा रही है। क्या एक और टाइटल दे दिया इन्होंने, ऑन नीड। किसके ऊपर है ये? ऑन नीड, जरूरत है किस चीज़ की, नीड के साथ हमेशा प्रीपोजिशन फिक्स फॉर आती है, ठीक है, अगर ये नॉन नीड नाउन हो तो। नीड फॉर किस चीज़ की नीड है, inflation के कंट्रोल करने की एज टॉप पॉलिसी प्रायोरिटी। ये जो हमारी पॉलिसी है मॉनेटरी पॉलिसी जो आरबीआई बनाता है, फाइन और जो फाइनेंशियल से रिलेटेड होती है वो हमारी सरकार बनाती है, जो भी है फाइनेंस मिनिस्ट्री, ठीक है, फिस्कल पॉलिसी जिसे कहते हैं, ठीक है, कितना एक्सपोर्ट का बनाना, ये बनाना वो। तो चलो देखते हैं क्या एज टॉप पॉलिसी प्रायोरिटी रहनी चाहिए। Next, need for as high prices restrain consumption. जैसे कि पता है आपको अगर हाई प्राइस होंगे तो इससे कंजम्पशन रिस्ट्रेन हो जाएगी। रिस्ट्रेन का मतलब लिख सकते हो अब रिस्ट्रिक्टेड, रिस्ट्रेन का मतलब लिमिट लग जाएगी, लोग खर्चा नहीं करेंगे, कंज्यूम नहीं करेंगे, खरीदेंगे नहीं कुछ, प्राइस ज़्यादा होंगे तो। तो inflation control must be the, तो इसलिए क्या कह दिया, inflation control must be the top policy priority. Inflation control करना सबसे टॉप पॉलिसी की प्रायोरिटी होनी चाहिए। Next, must be. The Reserve Bank of India's rate decision, जो रिजर्व बैंक इंडिया का रेट डिसीजन आया फ्राइडे को, वाज अल्टीमेटली इनएविटेबल। ये पक्का इनएविटेबल था, ये आना ही था। इनएविटेबल का मतलब सुन लो क्या होता है, निसेसरी, जिसे टाला ही ना जा सके, होना ही होना है, इनएविटेबल, जरूरी था ये, ठीक है। क्यों जरूरी था? महंगाई सर पे जा रही है और इन्होंने repo rate बढ़ा दिया है, इंटरेस्ट रेट बढ़ा दिया है मार्केट में, अब लोन लेना मुश्किल हो गया है, ठीक है। Monetary policy makers were left with little choice. ये जो मॉनेटरी पॉलिसी बनाने वाले हैं ना, ये बेचारों के पास कोई चॉइस ही नहीं बची थी। किसके अलावा? बट टू का मतलब के अलावा, किसके अलावा? Raise interest rate by 50 basis points, बस इंटरेस्ट रेट को बढ़ाने के अलावा इन्होंने कितना बढ़ा दिया, 50 बेसिस पॉइंट बढ़ा दिया। As a bout of extreme volatility in the international financial market, ठीक है। Left with little choice as a bout, bout का मतलब पता है क्या होता है? एक बाउट का मतलब ऐसे लड़ाई भी होती है, मुक्काबाजी। एक बाउट का मतलब होता है, आप यूँ समझो शॉर्ट पीरियड ऑफ एक्टिविटी, किसी चीज़ का छोटा मोटा पीरियड।
ठीक है, तो कह रहे हैं as a bout of extreme volatility, जो कह रहे हैं ये जो पीरियड चल रहा है ना जिसमें एक्सट्रीम वोलेटिलिटी चल रही है। वोलेटिलिटी क्या होती है? वोलेटिलिटी का मतलब चेंज, मतलब कोई फिक्स नहीं है, वेरिएबिलिटी चल रही है, वेरिएबल है, बदल रहा जा रहा है मिनट में, कुछ भी फिक्स नहीं है। तो इंटरनेशनल फाइनेंशियल मार्केट में, और कंबाइन विद, जो किसके साथ कंबाइन है, परसिस्टेंटली, परसिस्टेंटली का मतलब कंटिन्यूसली, लगातार, हाई डोमेस्टिक रिटेल inflation, जिसमें जो घरेलू रिटेल है हमारी inflation बढ़ती जा रही है, तो इससे क्या हो रहा है, थ्रेटन हो रहा है माइक्रो मैक्रो इकोनॉमिक स्टेबिलिटी को। मैक्रो इकोनॉमिक स्टेबिलिटी का मतलब बड़ी बड़ी इंडस्ट्री वाली जिसमें सब इफेक्टेड हो, यानी पर्सनल किसी का, मैक्रो इकोनॉमिक मतलब सारे लोग आ गए, जो इंडस्ट्री आ गई, मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर आ गया, सब इस पर दिक्कत हो रही है। ठीक है, ये वोलेटिलिटी होने के कारण ग्लोबली, ग्लोबली भी, पूरे वर्ल्ड में भी, इंडिया में भी। चलिए, आरबीआई के गवर्नर कौन है? शक्तिकांत दास। साइटेड, साइटेड का मतलब होता है मैं आपको कोई बात कह दूं, आपको समझ ही ना आए, फिर मैं साइट करूंगा, कोई एग्जांपल लूंगा, पीछे से उठाऊंगा। कोर्ट भी साइट करती है पुराने केस को ताकि नया केस सोल्व हो सके। साइट का मतलब कह सकते हो मेंशन देना, एविडेंस देना। तो उन्होंने मेंशन किया aggressive monetary policy actions, aggressive monetary actions हैं जो अग्रेसिव का मतलब पता है लड़ाई झगड़े से रिलेटेड नहीं होता हर बार। अग्रेसिव पर्सन, अग्रेसिव का मतलब होता है कि इंटरेस्ट रेट बढ़ा देना ताकि लोन लोग कम लें, महंगाई कम हो जाए, ताकि aggressive and even more aggressive communication, और यहाँ तक कि और ज़्यादा अग्रेसिव कम्युनिकेशन है किसके द्वारा, एडवांस इकोनॉमी है जो बड़े बड़े यूएस यूके, इन्होंने भी अपने रेट बढ़ाए हुए हैं, यहाँ तक कि अग्रेसिव कम्युनिकेशन है उनके द्वारा भी सेंट्रल इकोनॉमी के जो सेंट्रल बैंक है, एज अ थर्ड शॉक। ठीक है, इन्होंने क्या क्या बोल दिया, as a third shock following the, तो इन्होंने थर्ड शॉक बताया है इसको, किसको थर्ड शॉक बताया है, तो उन्होंने कहा अग्रेसिव मॉनेटरी पॉलिसी एक्शन और कम्युनिकेशन फ्रॉम एडवांस इकोनॉमी। देखो अग्रेसिव पॉलिसी मॉनेटरी एक्शंस और aggressive communication, aggressive communication from advance economy का मतलब है जो भी वो कर रहे हैं, कम्युनिकेट कर रहे हैं, जैसे भी कर रहे हैं। अग्रेसिव कम्युनिकेशन ये भी होता है सामने वाला आपसे अकड़ के बात करे, तो एक तरह से यूँ अग्रेसिव कम्युनिकेशन कर रहे हैं, इकोनॉमी में अपनी मतलब रेट हाई कर रहे हैं, तो ये एक थर्ड शॉक की तरह मानना है उन्होंने मेंशन किया। फिर बाकी दो शॉक कौन से हैं अगर ये थर्ड शॉक है तो, फॉलोइंग द पेंडेमिक, पेंडेमिक हो गया, चलो एक शॉक, एक रशिया का इन्वेजन, आक्रमण हो गया, इन्वेजन का मतलब अटैक हो गया यूक्रेन पे, किसी की धरती हथियाने के लिए जब हम वर्ड यूज़ करते हैं तो क्या यूज़ करते हैं, इन्वेजन। अटैक सिंपल हो सकता है, आप किसी बच्चे पे अटैक कर दो, ठीक है। विच ही सैड, तो ये डिफरेंस पता लगेगा आपको इन्वेड और अटैक में। विच ही सैड, तो ये होगी तीन, विच ही सैड हैड थ्रस्ट, जो उन्होंने कहा कि ये थ्रस्ट कर चुका है, थ्रस्ट का मतलब किसी को धकेलना, मूव समवन, ग्लोबल इकोनॉमी को into the eye of a new storm. Eye of a new storm का एक ईडियम है, इसका मतलब है सिंपल है, स्टॉर्म का मतलब तूफान, एक डिफिकल्ट सिचुएशन में धकेल चुका है। इमर्जिंग मार्केट इकोनॉमीज, जो इकोनॉमी है जो मार्केट इमर्ज हो रही है, डेवलपिंग है, निकल रही हैं, बड़ी होती जा रही हैं, जैसे इंडिया हो गया, in particular are confronted with the challenge, विशेषकर वो कॉन्फ्रंटेड विद, कॉन्फ्रंट के साथ विद प्रीपोजिशन आती है, देखो कॉन्फ्रंट विद, किसी के उनको सामना करना पड़ रहा है चैलेंजेस का, कॉन्फ्रंट का मतलब सामना करना, डील करना।
अनप्लीजेंट चीज़ों से, ऑफ स्लोइंग ग्लोबल ग्रोथ, ठीक है। कॉन्फ्रंटेड का मतलब घिरी हुई है किन चैलेंजों से, ग्लोबल ग्रोथ जो स्लो हो चुकी है, एलिवेटेड, एलिवेटेड का मतलब बढ़ना, जैसे एलिवेटर आपको ऊपर ले जाती है सीढ़ियाँ, ठीक है, एलिवेटेड मतलब बढ़, इंक्रीज फूड और energy prices, spill overs from advance economy, policy normalisation. Spill over का मतलब पता है क्या होता है, ऐसे उड़ल जाना, उड़ल जाने का मतलब किसी ने कुछ एक्शन लिया उसका इफेक्ट आप पर भी आ गया, ठीक है, डुल गया, जैसे कुछ दूध डुल जाता है ऐसे गिलास से, स्पिल ओवर मतलब फैल गया, ठीक है, एक जगह से दूसरी जगह पे। जो एडवांस इकोनॉमी ने पॉलिसी का नॉर्मलाइजेशन किया, इस कारण हो रहा है ये सब, ठीक है, इनको चैलेंज फेस करने पड़े। नॉर्मलाइजेशन का मतलब सुन लो, एक अकोमोडेशन पॉलिसी का मतलब सुन लो, एक एकोमोडेशन स्टांस होता है, इसका मतलब होता है रेट कम करना, नॉर्मलाइजेशन का मतलब होता है रेट हाई कर देना ताकि मार्केट में पैसा कम फ्लो और महंगाई कम हो जाए। एंड शार्प करेंसी डिप्रिसिएशन, और करेंसी का डेप्रिसिएशन हो रहा है, मूल्य कम हो रहा है, डेप्रिसिएशन का मतलब किसी की कीमत में कमी आ जाना, lessen the value of some currency, ठीक है। मिस्टर दास एक्सप्लेन, इन्होंने एक्सप्लेन किया elaborating on the external challenges, इन्होंने एक्सप्लेन किया एलोबरेट करते हुए, एलोबरेट का मतलब डिटेल में बताते हुए एक्सटर्नल चैलेंजेस को, confronting emerging economies including India, जो एक्सटर्नल चैलेंजेस हैं जो सामना कर रही हैं एमर्जिंग इकोनॉमीज इंक्लूडिंग इंडिया, ठीक है, ये एक्सप्लेन किया उन्होंने, ये जो बात उन्होंने करी थी सारी जो हमने ऊपर पढ़ी है अभी। The rupee too has been under pressure, रुपया जो हमारी करेंसी है वो भी अंडर प्रेशर में, weakening by more than seven percent against the dollar since the start of the current fiscal year. ये सात परसेंट से ज़्यादा गिर गया डिस्कल के मुक-, ये डॉलर के मुकाबले सात परसेंट से ज़्यादा गिर चुका है, ठीक है, कमज़ोर हो गया है, बयासी पहुंच गया अभी तो कह रहे थे लोग, और कम होएगा, अभी भी ओवर वैल्यू है, ठीक है। करंट फिस्कल ईयर की बात करें तो ये अप्रैल से शुरू हुआ है जो हमारा दो हज़ार बाईस से तेईस का। एंड दिस हैज़ एडेड, और इस चीज़ ने ऐड कर दिया है क्या, अपवर्ड प्रेशर, और ज़्यादा pressure, upward pressure to price stability by way of imported inflation. इसने तो और ज़्यादा प्रेशर अपवर्ड कर दिया हमारे ऊपर प्राइस स्टेबिलिटी का by way of imported inflation. Imported inflation, imported inflation का मतलब अब बाहर से आप माल मंगाओगे, डॉलर में आएगा, आपको पता नहीं बयासी रुपये देने पड़ जाएंगे एक डॉलर की चीज़ के, पहले साठ सत्तर देने पड़ते थे, तो इंपोर्ट जो कुछ मंगाएंगे उनके लिए उस कारण से महंगाई आएगी, ठीक है। The R B I September issue of the, तो आर बी आई ने September issue of the monetary policy report जो सितंबर में इन्होंने इशू की है, इनफैक्ट पर्टिनेंटली, पर्टिनेंटली का मतलब होता है रिलेटेड टू टॉपिक, संबंधित, पर्टिनेंटली ऑब्जर्व किया है that the second round effects of low growth, क्या ऑब्जर्व किया है, जो सेकंड राउंड इफेक्ट्स है ना, इसकी वर्ब आएगी अभी देखना, बाकी सब एक्स्ट्रा ऑब्जेक्ट हैं ऑफ के, ठीक है, प्रीपोजिशंस के। सेकंड राउंड इफेक्ट है ना जो लो ग्रोथ और हाई inflation का ग्लोबली, ठीक है, ग्रोथ कम है, महंगाई ज़्यादा है, could keep, ये कर सकता है डोमेस्टिक inflation को, जो हमारी घरेलू महंगाई को है, एलिवेटेड लेवल और ज़्यादा increase even beyond eight quarters, eight quarter से ज़्यादा भी इसको खींच सकता है। एट क्वार्टर्स का मतलब यूँ समझो दो साल, ठीक है, दो साल से ऊपर हो जाएंगे महंगाई को इसी तरह चलते हुए, अगर ऐसा ही रहा तो, तो उन्होंने ये बोला है, ठीक है। तो मॉनेटरी पॉलिसी ने जो अपनी ऑब्जर्व किया second round effects of low growth and high inflation. Second round effects किसके second round effects? Low growth and high inflation. Second round effect का मतलब सिंपल समझो, जैसे कि डायरेक्ट इफेक्ट नहीं, सेकंड राउंड इफेक्ट मतलब कोई चीज़ महंगी हुई, तेल महंगा हुआ, इसके कारण आपकी और चीज़ें महंगी हुई क्योंकि सामान इधर से उधर लाना पड़ता है। Necessitating appropriate monetary action to anchor inflation expectation, क्या कह रहे हैं ये, इसको ज़रूरी बनाते हुए, तो ये कह रहे हैं ऐसा हो गया अप्रोप्रिएट मॉनेटरी एक्शंस, तो इन्होंने क्या कह दिया, इसलिए ज़रूरी है हमारे मॉनेटरी एक्शन टू फिक्स करने के लिए inflation एक्सपेक्टेशन। एंकर का मतलब ये होता है किसी चीज़ को जैसे बोट पे वो घेर के उसे फिक्स करके रखना, कहीं पानी में ना उड़ल जाए, कोई डाल के चैन सी, तो एंकर का मतलब फिक्स करना। तो ये कह रहे हैं ज़रूरी है inflation एक्सपेक्टेशन को फिक्स करने के लिए। नेक्स्ट क्या है, the central bank's own projections, इनकी खुद की जो प्रोजेक्शंस हैं, जो पॉसिबिलिटीज़ हैं, ये जो बताना चाह रहे हैं, in fact do not anticipate, do not anticipate a slowing in India retail inflation below its upper tolerance threshold of six percent. क्या कह दिया इन्होंने, जस्ट ए सेकेंड, ये कह रहे हैं इनकी अपनी प्रोजेक्शन जो है ना, do not anticipate, ये एक्सपेक्ट ही नहीं करती है। एंटीसिपेट का मतलब एक्सपेक्ट करना, फ्यूचर में ऐसा होगा वैसा होगा, ठीक है। ए स्लोइंग कि स्लो हो जाएगी इंडिया की retail inflation below its upper tolerance threshold of six percent, छः परसेंट से कम हो जाएगी till the January March quarter, till the जनवरी से मार्च क्वार्टर, जो आगे जनवरी से मार्च क्वार्टर आएगा, कह रहे हैं do not anticipate a slowing in below its upper tolerance till the जनवरी से मार्च क्वार्टर तक, तो ये होने वाला नहीं अगली जनवरी से, साफ बात ये है। And mister Das was right, ये बिल्कुल सही थे पॉइंट आउट करने के लिए, multi factor that could upend the RBI inflation outlook. कह रहे हैं और भी कुछ मल्टीपल फैक्टर्स हैं जो ये हमारा inflation का पॉसिबल आउटलुक का मतलब होता है आपका एक तो पॉइंट ऑफ व्यू, जिंदगी की तरफ आप कैसे देखते हो, नजरिया, एक आर्टिकल फ्यूचर में कैसा होगा, प्रोस्पेक्ट, पॉसिबिलिटी। तो ये सही थे कि मल्टीपल फैक्टर हैं जो अफेक्ट कर सकते हैं। अपेंड का मतलब अफेक्ट ड्रेस्टिकली, हम हमने जो अंदाज़ा लगाया है ना उसे अफेक्ट भी कर सकते हैं। ये नहीं ये तो रहेगा तो जनवरी से मार्च रहेगा तो जनवरी से मार्च तक ही रहेगी छः परसेंट, और भी दिक्कत आगे भी जा सकती है। ये कहेगा देखो कैसे, कौन से फैक्टर हैं वो, likelihood of higher pass through of input cost by service provider. कह रहे हैं pass through of input cost by service provider, कह रहे हैं अगर मान लो सर्विस दे रहा है कोई आपको और उसकी इनपुट कॉस्ट ज़्यादा आ रही है, उसका माल ही महंगा आ रहा है, तो वो आप पर ही पास करेगा, ठीक है। इंक्रीज डिमांड होने के चक्कर, डिमांड अगर बढ़ गई तो इनपुट कॉस्ट ज़्यादा पड़ रही है, तो डिमांड जैसे ही बढ़ती है लोग खरीदते हैं, पैसा महंगा हो जाता है, चीज़ें अरे महंगी कर दो, लोग आ रहे हैं। As well as upside risk to food prices, और कह रहे हैं रिस्क भी है फूड प्राइजेस का, अपसाइड हो रहा है, बढ़ रहे हैं, from both the lower kharif output of rice and pulses, जिससे कि खरीफ की जो फसलें हैं राइस और पल्सेस वो कम आई हैं।
And the unreasonably excess spells of rainfall in some region, और कहने अनसीजनेबली, रीजनेबली अनसीजनेबली है, सॉरी, ठीक है, unseasonably excess spells of rainfall, कहीं ज़्यादा, इतना ज़्यादा स्पेल, स्पेल मतलब पीरियड हो गया, रेनफॉल ज़्यादा आ गई, that have push up the prices of vegetable, इतनी ज़्यादा बारिश चाहिए भी नहीं थी जिसके कारण सब्जियों के रेट और बढ़ गए, खराब होगी ना। द सरफिट ऑफ लिक्विडिटी और cash in the banking system, surfeit का मतलब होता है अमाउंट ऑफ समथिंग, कुछ ज़्यादा होना। कह रहे हैं लिक्विडिटी और कैश रहेगा ना बैंकिंग सिस्टम में, सरफिट, सरफिट का मतलब है ज़्यादा रहेगा ना, which is expected to be buoyed by the, which is expected to be buoyed by the enhanced government spending in the coming months. कह रहे हैं जो ये लिक्विडिटी रहेगी ना मार्केट में, ठीक है, जो ऐसा लग रहा है expected to be buoyed, buoy का मतलब पता है क्या होता है? बॉयड का मतलब होता है किसी चीज़ में इंक्रीज, आपके कॉन्फिडेंस में इंक्रीज, खुशी में इंक्रीज, चाहे किसी के वैल्यू में इंक्रीज। कह रहे हैं जो एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि जो गवर्नमेंट अपनी स्पेंडिंग को इन्हेंस करेगी ना आने वाले महीनों में, तो इससे लिक्विडिटी और कैश बढ़ेगा बैंक में, ये कह रहे हैं, ठीक है। तो इससे भी क्या होगा, मतलब गो-, सरकार अगर खर्चा वर्चा करती है कहीं पर तो भाई उसको लोन वगैरह चाहिए कि मार्केट में पैसा तो उछलेगा ही, वहाँ पे लोग आएंगे, जो भी है लिक्विडिटी तो बढ़ेगी, ठीक है। और could also threaten, इससे भी प्राइस स्टेबिलिटी में दिक्कत आएगी, ग्रोथ होएगी तो भाई इन गवर्नमेंट स्पेंडिंग का मतलब ये होता है सरकार क्या क्या प्रोजेक्ट इंडस्ट्रियाँ लगा रही है, इससे पैसा आएगा, पैसा आएगा तो महंगाई होएगी, ठीक है। इससे प्राइस स्टेबिलिटी को थ्रेटन है, मतलब खतरा है। And the RBI governor was at pains, और जो आरबीआई के गवर्नर है was at pains, at pains का मतलब होता है ट्राई टू do hard, मतलब कोई मेहनत लगना किसी चीज़ को करने में, दुख होना। To note that hard to do something, बिल्कुल पेन्स में है। टू नोट that ये बताने में, नोट करने में कि पॉलिसी स्टांस, पॉलिसी स्टांस का मतलब है ओपिनियन इनका, ऑफ अ कैलिब्रेटेड, कैलिब्रेटेड का मतलब क्या होता है? कैलिब्रेटेड का मतलब होता है आप किसी चीज़ को कैलकुलेट कर रहे हो, जो हमने विड्रॉल किया accommodation had become an imperative. तो कह रहे हैं बिल्कुल ही बताने में, ये करने में बड़े ही पेन में थे ये, टू नोट that बड़ा मुश्किल था इनको, टू नोट that ये करने की पॉलिसी स्टांस है जो हमारा कैलिब्रेटेड विड्रॉल कर लिया हमें, जो अकोमोडेशन का stance had become an imperative, ठीक है, जरूरी हो गया था, बड़े दुख से इनको कहना पड़ा। क्यों हो गया था? विड्रॉल ऑफ एकोमोडेशन, पहले ये ना पेंडेमिक के टाइम एकोमोडेशन स्टांस चल रहा था इनका। एकोमोडेशन का मतलब होता है रेट को बहुत ज़्यादा कम रखना ताकि लोग लोन लें, ग्रोथ होए। अब इन्होंने इस स्टांस को हटा के नॉर्मलाइजेशन पे ले आए हैं कि अब रेट बढ़ा दिए, तो इनको इस चीज़ में कह रहे थे ज़रूरी हो गया था। आप हमारी बच्चों ऐप भी डाउनलोड कर सकते हैं जिसमें कंप्लीट इंग्लिश का कोर्स आपको दिया गया है, ग्रामर की हर पार्ट ऑफ स्पीच जो कंप्लीट है बिल्कुल with doubt facility on Telegram in just four double nine. App download कर सकते हैं, link in description and comments बहुत। नेक्स्ट क्या है, स्पेसिफिकली ही पॉइंटेड आउट, उन्होंने विशेषकर किस पे पॉइंट किया, that even as the nominal policy repo rate had been raised by 119 basis points since May. उन्होंने ये भी पॉइंट किया, मान लिया उसी टाइम पे हमने जो पॉलिसी का repo rate है जिसे लोन लिए जाते हैं, ठीक है, बैंक लोन लेता है फिर आगे देता है, इसे हमने 190 बेसिस पॉइंट बढ़ा दिया है मई से, कहाँ 4 था 5.9 पहुंच गया है। The rate adjusted for inflation still trade the 2019 levels.
The rate adjusted for inflation, तो कह रहे हैं ये अभी भी 2019 के लेवल की बनी हुई है महंगाई, ठीक है। repo rate हमने फिर भी बढ़ा दिया है मई से, पर जो rate adjusted for inflation still trail, trail का मतलब होता है किसी का पीछा करना, उसके पद चिन्हों का, वो अभी भी क्या है 2019 के लेवल को ही पकड़ रही बैठी है, उन्हीं के पीछे चल रही है, inflation अभी भी उतनी है। With the RBI latest survey household inflation expectation, जो आरबीआई का लेटेस्ट सर्वे आया हाउस होल्ड inflation एक्सपेक्टेशन और जो हाउस होल्ड inflation एक्सपेक्टेशन की जो घर वाले लोग हैं वो कितनी एक्सपेक्ट कर रहे हैं inflation को, और कंज्यूमर का कॉन्फिडेंस, और कंज्यूमर का कॉन्फिडेंस का जो सर्वे किया जाता है ये भी सिग्नल कर रहा है, ये भी इशारा कर रहा है that price pressure will continue to restrain consumption. ये जो प्राइस के जो प्रेशर है ना ये जारी रहेंगे, किस लिए जारी रहेगा, टू कंटिन्यू रहेंगे प्राइस का प्रेशर लोगों में, टू रिस्ट्रेन कंजम्पशन, कंजम्पशन लोगों पर लिमिट रहेगी, लोग ज़्यादा खर्चा नहीं करेंगे। तो ये कह रहे हैं लेटेस्ट सर्वे जो ये आया है ना इसे देखते हुए, बड़ा बेकार जो सर्वे आया कि लोग अभी भी प्राइस के प्रेशर में हैं, तो inflation कंट्रोल क्या हो जाता है, will have to remain the top priority policy. तो inflation का कंट्रोल रहेगा टॉप पॉलिसी की प्रायोरिटी, जो ये भी पॉलिसी बनाएंगे इसकी टॉप वो रहेगा, मतलब प्रायोरिटी हमने सबसे पहले inflation ही कंट्रोल करनी है, ग्रोथ तो बाद की बात। तो ये था बच्चों आज का एडिटोरियल। Thank you.